हेलो बच्चों, मैं हूं अजय सर, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में वेलकम है। आज हम क्लास एट से चैप्टर टेन का एक्सरसाइज 10.1 से क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। इंपॉर्टेंट है। If one of the angle of a parallelogram is 120 degree, find the measurement of the other angles. Suppose ये एक ऐसा एक पैरेललोग्राम है जिसमें वन एंगल गिवन है, तो हमने सपोज कर लिया जो एंगल ए है वो है 120 डिग्री। आपको एंगल बी, एंगल सी और एंगल डी आपको फाइंड करना है। तो आपको मालूम होगा जो पैरेललोग्राम में अपोजिट एंगल्स जो होते हैं वो आपस में इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे हम in parallelogram opposite angles are equal. So angle A और angle C, angle A is equals to हो जाएगा एंगल सी के, क्योंकि अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। अब देखिए एंगल ए हमने यहाँ पे सपोज कर लिया 120 डिग्री के, तो एंगल जो सी है वो भी हमारा हो जाएगा 120 डिग्री के। तो ए और सी अपोजिट थे और वैसे ही बी और डी भी अपोजिट होंगे, तो मतलब कि angle B and angle D जो है ये अपोजिट होंगे। तो इनको आप लोग मान लो एक्स के इक्वल, ठीक। अब आपको मालूम है sum of interior angle of parallelogram is equals to 360 degree. तो यहाँ पे आप लिखेंगे sum of four interior angles of parallelogram is 360 degree. तो आप यहाँ पे आप लिख लीजिए angle A plus angle B plus angle C plus angle D is equals to 360 degree. Angle A और एंगल जो सी है ये है आपका 120 डिग्री। एंगल बी हमने सपोज किया है एक्स के plus 120 degree and 120 degree is equals to 360 degree. ये 120, ये 120, ये आपका हो जाएगा 240 एक्स प्लस, एक्चुअली में एंगल जो डी है वो एक्स के इक्वल में, एंगल बी और एंगल डी, और ये हो जाएगा आपका two x is equals to 360 डिग्री। अब ये 240 चेंज होके राइट साइड में आएगा तो ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा two x is equals to three sixty minus two hundred forty, तो इसका आपके पास आंसर आ जाएगा 120 डिग्री, ठीक है। अभी आपको x का वैल्यू नहीं मिला है, यहाँ से हम x का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। Two x is equals to one hundred twenty degree, so x is equals to one hundred twenty upon two, so x is equals to आपके पास वैल्यू आ जाएगा 60 डिग्री। और x किसका किसका वैल्यू हमने सपोज किया था, b और d का, तो आपका angle B and angle D जो है वो आपका 60 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। और एंगल A और एंगल C तो आपको मालूम ही है 120 120, तो ये आपका आंसर कंप्लीट हुआ। The adjacent sides of parallelogram are in the ratio three ratio four. If the perimeter of parallelogram is 84 centimeter, find its side. एक पैरेललोग्राम है जिसके एडजेसेंट साइड गिवन है रेशियो के फॉर्म में three ratio four, perimeter given है 84 सेंटीमीटर, तो उस पैरेललोग्राम के साइड्स क्या होंगे ये आपको बताना है। देखिए सपोज ये पैरेललोग्राम है ए बी सी डी, ठीक है, आपको बोला गया है एडजेसेंट साइड, तो यहाँ पे हम सपोज कर लेंगे let the adjacent sides of parallelogram is three ratio four, इसको आप सपोज कर लेना three x and four x, ठीक है। अब आगे आपके क्वेश्चन में पेरीमीटर भी आपको गिवन है, तो यहाँ पे आप लिख लीजिए and its perimeter is 84 centimetre. अब आपको मालूम है एडजेसेंट एंगल्स, सपोज ये आपका है फोर एक्स, तो ये जो अदर वाला जो साइड है बी और सी, तो ये आपका हो जाएगा थ्री एक्स। अब आपको मालूम है पैरेललोग्राम में जो अपोजिट साइड और अपोजिट एंगल जो है वो इक्वल होते हैं, तो ए बी का अपोजिट साइड हो जाएगा सी डी, तो ये फोर सेंटीमीटर है तो आपका अपोजिट साइड भी फोर सेंटीमीटर हो जाएगा। वैसे ही जो सेकेंड अपोजिट साइड है बी और सी, तो इसका अपोजिट ये हो जाएगा ए डी, तो ये भी आपका थ्री एक्स के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। अब आपको पेरीमीटर फाइंड करना है, तो पेरीमीटर का फॉर्मूला होता है सम ऑफ ऑल साइड्स। यहाँ पे आप लिख लीजिए we know that perimeter of Parallelogram is equals to perimeter of parallelogram is equals to sum of all sides, sum of all side. आपको पेरीमीटर यहाँ पे गिवन है 84, तो यहाँ पे आप लिख लो 84 सेंटीमीटर, ठीक है। सम ऑफ ऑल साइड, तो ये आपका फर्स्ट साइड, तो साइड में क्या गिवन है 4 सेंटीमीटर, फोर सॉरी 4 सेंटीमीटर नहीं 4x है। सेकेंड साइड है आपका 3x, थर्ड साइड आपका फिर से 4x एंड लास्ट है 3x। इनको आपको सम कर देना, ये आपका 84 एज इट इज 7 7, ये हो जाएगा आपका 14x। आपको x का वैल्यू चाहिए तो 14 जो है इसके अपॉन में आ जाएगा। So x is equals to 84 upon x, sorry 14, 14 one जा 14, 14 सिक्स जा 84। तो आपके पास x का वैल्यू आ जाएगा 6, ठीक है। अब आपको साइड फाइंड करने थे तो हमने एक साइड को 3x सपोज किया और एक साइड को 4x, तो यहाँ पे आप लिख लीजिए first side of parallelogram of parallelogram is 3x। तो इसमें आप क्या करना, 3 इंटू एक्स का वैल्यू पुट कर दो, तो ये हो जाएगा आपका 18 centimetre. Second side, second side of parallelogram, ये सेम आपको लिखना रहेगा। तो सेकेंड साइड आपने क्या किया था यहाँ पे 4x, तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं 4 इंटू सिक्स कर दीजिए, तो ये आपका हो जाएगा 24 सेंटीमीटर। तो फर्स्ट साइड आपका 18 सेंटीमीटर हो गया और सेकेंड साइड आपका 24 सेंटीमीटर हो गया। क्वेश्चन ट्रू फॉल्स देखते हैं, तो इसमें से कुछ स्टेटमेंट है, 4 क्वेश्चन है, इसमें से देखते हैं कौन से ट्रू है और कौन सा फॉल है, फॉल्स है। तो देखिए first, all squares are rhombus, तो ये जो ऑल स्क्वायर जो है वो रोम्बस होते हैं, तो ये आपका ट्रू स्टेटमेंट है। सेकेंड देखते हैं, the diagonals of rectangle are equal, तो रेक्टेंगल के जो डायगोनल्स होते हैं वो इक्वल होते हैं, आपको मालूम ही होगा, तो ये भी आपका ट्रू हो गया। And third, all rectangles are not parallelogram, यहाँ पे बोला गया है क्या सभी रेक्टेंगल्स पैरेललोग्राम नहीं होते हैं, तो इसका आंसर रॉन्ग ये है, हाँ, फॉल्स स्टेटमेंट है। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑल रेक्टेंगल्स आर पैरेललोग्राम, तो ये आपका यहाँ पे फॉल्स स्टेटमेंट हो गया। लास्ट वाला देखते हैं, the diagonals of a parallelogram bisect each other at right angles, तो जो पैरेललोग्राम के जो डायगोनल्स होते हैं वो राइट एंगल में ही बाइसेक्ट करते हैं। तो ये भी आपका जो है स्टेटमेंट। आइए बच्चों एक्सरसाइज 10.2 से फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Three angles of quadrilateral are 80 degree, 110 and 120 degree respectively. Determine the four fourth angles. एक क्वाड्रिलेटरल है, आपको पता होगा कि क्वाड्रिलेटरल में फोर साइड और फोर एंगल्स होते हैं। तो यहाँ पे बात हो रही है एंगल्स के बारे में। तो फर्स्ट वाला एंगल 80 डिग्री, सेकंड है 110 एंड थर्ड एंगल है आपका 120 डिग्री। आपको फोर्थ एंगल फाइंड करना है क्वाड्रिलेटरल का। तो यहाँ पे आप लिख लेना let the fourth angle be x. तो फोर्थ एंगल को हमने एक्स सपोज कर लिया। अब आपको मालूम होगा, तो यहाँ पे लिखेंगे we know that sum of four angles of angles of quadrilateral quadrilateral is 360 degree. ठीक है, यहाँ पे आपका है फर्स्ट एंगल, तो फर्स्ट एंगल 80 डिग्री, सेकेंड है आपका 110 और थर्ड है आपका 120 डिग्री। फोर्थ एंगल को आप एक्स सपोज कर लो और ये इक्वल हो जाएगा 360 डिग्री के। अब इनको आपको सम कर लेना है। देखिए ये 110 डिग्री और 120, तो ये आपका हो जाएगा 230 डिग्री। 230 इसमें 80 प्लस कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा 310 डिग्री। ठीक है, 310 हो जाएगा। यहाँ पे हम लिख लेंगे 310 degree plus x is equals to 360 degree. अब ये चेंज होके राइट साइड में आ जाएगा। So x is equals to 360 minus 310, तो आपके पास x का वैल्यू आ जाएगा फिफ्टी डिग्री। तो आपका जो फोर्थ एंगल है वो 50 डिग्री का हो जाएगा बच्चों। Three angles of any quadrilateral are equal and fourth angle is 75 degree. Then determine the measure of each of the three equal angles. एक क्वाड्रिलेटरल है जिसमें थ्री एंगल्स इक्वल हैं और फोर्थ एंगल है आपका 75 डिग्री। तो आपको जो इक्वल इक्वल एंगल्स हैं वो कितने कितने डिग्री का होगा ये आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पे आप सपोज कर लेना, let the measure of each of the three equal angles be x. तो हमने वो थ्री एंगल्स को सपोज कर लिया है एक्स के, और आपका जो फोर्थ एंगल ऑलरेडी गिवन है आपके क्वेश्चन में जो कि है 75 डिग्री। अब आपको पता होगा sum of four angles of quadrilateral ये इक्वल होता है 360 डिग्री के। तो यहाँ पे आप लिख लेना We know that sum of four angles of quadrilateral is equals to 360 degree. तो देखिए हमने थ्री एंगल्स तो सपोज कर लिए, तो फर्स्ट एंगल x, आपका सेकंड एंगल भी x, थर्ड एंगल भी x, आपका फोर्थ एंगल क्या हो जाएगा 75 डिग्री, और ये पूरा इक्वल हो जाएगा आपका 360 के। ये इसको आप सॉल्व कर लो तो ये तो हो जाएगा आपका three x plus seventy five change होकर इधर आ जाएगा, तो इसको हम लिख सकते हैं 360 माइनस सेवेंटी फाइव डिग्री। अब 360 में माइनस कर देंगे 75 डिग्री, तो आपके पास यहाँ पे आपका बच जाएगा 285। Three x is equals to ये आपका हो जाएगा 285। आपको इस एक्स का वैल्यू चाहिए तो ये 3 जो है वो 285 के अपॉन में आ जाएगा। सो ये आपका हो जाएगा 285 डिग्री अपॉन 3। डिवाइड कर लेते हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, वन कैरी हुआ फिफ्टीन हो गया, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, मतलब कि 95 डिग्री। मतलब आपका जो ईच एंगल्स हैं उनका मेजरमेंट कितना हो जाएगा ninety, ninety five, ninety five degree का। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं measure of each angles, measure of each angles are 95 degree. तो ये आपका आंसर कंप्लीट हुआ।